फ्रेंड्स, ये देखिए, आज हम सीखेंगे ये बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन। इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, लेडीज़ श्रग में, बच्चों की frock में, बच्चों के sweater में, shawl में, स्टॉल में डाल सकते हैं। ये देखिए, बनकर बहुत ही प्यारा लगता है। आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो फ्रेंड, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको जो स्टिचेस चाहिए होंगे वो एट के मल्टीपल से होंगे, प्लस थ्री फंदे एक्स्ट्रा रखने होंगे, एक फंदा साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए, और दो Fande एस स्टिच के होंगे। और ये जो डिज़ाइन है ये टोटल सिक्स रो का डिज़ाइन है। सिक्स रो के बाद ये डिज़ाइन ओवर हो जाता है। तो चलिए फ्रेंड, देखते हैं ये डिज़ाइन कैसे बनेगा। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पर मैंने फोर्टी थ्री फंदे लिए हैं। फोर्टी Fande एट के मल्टीपल से लिए हैं, प्लस थ्री फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं, एक फंदा साइड में डिज़ाइन के इक्वल करने के लिए, और टू फंदे एस स्टिच के होंगे। तो चलिए देखते हैं, ये इसकी फर्स्ट रो है और राइट साइड है। ये देखिए एस स्टिच ऐसे ही उतार लेंगे। फिर देखिए एक फंदा सीधा बनाएंगे, धागा आगे करेंगे, जाली डालेंगे और सेवन फंदे सीधे बनाएंगे। One two three four five six seven. धागा आगे, जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा बना लेंगे। ये देखिए स्टार्टिंग के ये दो फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट होता है। फिर से आगे से रिपीट करेंगे। ये देखिए हमारा ये सेवन फंदों का पैटर्न है। इसमें हमने पहले जाली डाली, फिर सेवन फंदे सीधे बुने, फिर जाली डाली और एक फंदा सीधा बुना। ये हमारे टोटल एट फंदे हो गए हैं। फिर से देखिए धागा आगे, जाली डालेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात फंदे सीधे बनाएंगे। फिर धागा आगे जाली डालेंगे। ये देखिए ये सेंटर में फंदा जाएगा, इसके जाली डालते हुए एक फंदा सीधा बुनेंगे। ऐसे ही फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे। धागा आगे, जाली डालेंगे, सेवन फंदे सीधे, टू थ्री फोर five six seven, धागा आगे जाली डालेंगे, फिर एक फंदा सीधा, फिर से धागा आगे जाली डालेंगे, सेवन फंदे सीधे, one two three four five six seven, धागा आगे जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा, ये धागा आगे जाली डालेंगे, यहाँ पर दोनों तरफ इस फंदे की एक एक जाली आएगी, सेवन फंदे सीधे, one two three four five six seven, धागा आगे जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा, एस स्टिच सीधा। ये देखिए first row right side complete हो गई है। सेकंड रो है रॉन्ग साइड। इस सारी रो को ऐसे उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनेंगे, जो जाली वाले फंदे हैं उनको भी उल्टा ही बना लेंगे। ये देखिए थर्ड रो है राइट साइड। अब देखिए यहाँ पर हमने पहले ये एस स्टिच उतारा था, ये देखिए इसे ऐसे ही उतार लेंगे, फिर एक फंदा सीधा बना था। अब हम ये जाली वाला फंदा भी सीधा ही बनाएंगे। तो स्टार्टिंग में हमारे दो फंदे सीधे, धागा आगे करेंगे, जाली डालेंगे और फिर से सेवन फंदे सीधे बना लेंगे। One two three four five six seven, धागा आगे जाली डालेंगे, दो फंदे सीधे। ये देखिए स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से इसे रिपीट करेंगे, धागा आगे, सॉरी धागा पीछे ही रखेंगे, ये जाली वाला फंदा है इसे सीधा बना लेंगे, धागा आगे। अब देखिए यहाँ पर जाली डालेंगे और सेवन फंदे सीधे बनाएंगे, one two three four five six seven, धागा आगे जाली डालेंगे। ये देखिए सेंटर में ये तीन फंदे सीधे आएंगे, दोनों तरफ एक एक जाली आएगी। पहले हमने एक फंदे के दोनों तरफ एक एक जाली डाली थी, तो यहाँ पर अब टोटल तीन फंदे हो गए हैं। फिर एक एक जाली डालेंगे तो फाइव फंदे हो जाएंगे। धागा आगे जाली डालेंगे, तीनों फंदे सीधे बना लेंगे, वन टू थ्री, फिर धागा आगे जाली डालेंगे, सेवन फंदे सीधे, one two three four five six seven.
फिर से धागा आगे जाली डालेंगे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, धागा आगे जाली डालेंगे, सेवन फंदे सीधे, one two three four five six seven. ये देखिए फिर से ये तीन फंदे सीधे, धागा आगे जाली डालेंगे, वन टू थ्री, धागा आगे जाली डालेंगे, सेवन फंदे सीधे, one two three four five six seven, धागा आगे जाली डालेंगे, तीन फंदे लास्ट के सीधे, one two three. Third row complete हो गई है। फोर्थ रो है रॉन्ग साइड। अब इस सारी रो को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। जाली वाले फंदे भी उल्टे ही बना लेंगे। ये देखिए फिफ्थ रो है राइट साइड। अब देखिए स्टार्टिंग में ये तीन फंदे, ये देखिए यहाँ तक हमने जाली डाली थी, तीन फंदे सीधे बना लेंगे। ये देखिए एस स्टिच, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, धागा आगे करेंगे जाली डालने के लिए और बाकी के सभी फंदे हमने इस रो में उल्टे बनाने हैं, तो धागा आगे लेकर आएंगे और ऐसे धागा घुमाकर जाली डालते हुए फिर से आगे लेकर आएंगे और ये सभी फंदे उल्टे बनाएंगे, एक फंदा उल्टा, फिर से जाली डालेंगे, एक फंदा उल्टा, ये सभी सेवन फंदे ऐसे ही जाली डालते हुए बनाएंगे। तो देखिए ये हमने दो फंदे बना लिए हैं, एक दो, जाली डालेंगे, तीन, जाली डालेंगे, चार, पाँच, छः, जाली डालेंगे, सात। फिर धागा पीछे लेकर जाएंगे और ऐसे घुमाकर जाली डालते हुए पीछे लेकर जाएंगे। ये सेंटर के हमारे पास फाइव फंदे हैं, सीधे बना लेंगे जाली डालते हुए, one two three four five फंदे सीधे। ये देखिए स्टार्टिंग का एक फंदा छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से आगे से रिपीट करेंगे। ये देखिए दो फंदे सीधे बना लिए, धागा आगे लेकर आएंगे और ऐसे घुमाकर जाली डालते हुए फिर से आगे लेकर आएंगे। सेवन फंदे उल्टे बनाएंगे जाली डालते हुए, वन जाली डालेंगे, टू जाली डालेंगे, थ्री जाली डालेंगे, फोर जाली डालेंगे, फाइव जाली डालेंगे, सिक्स जाली डालेंगे, सेवन। घुमाकर जाली डालकर पीछे लेकर जाएंगे, फाइव फंदे सीधे, one two three four five. फिर धागा आगे घुमाकर जाली डालकर आगे लेकर आएंगे, सेवन फंदे उल्टे बनाएंगे जाली डालते हुए। ये देखिए टू जाली डालेंगे, थ्री जाली डालेंगे, फोर जाली डालेंगे, फाइव जाली डालेंगे, सिक्स जाली डालेंगे, सेवन। धागा पीछे घुमाकर पीछे लेकर जाएंगे, फाइव फंदे सीधे, वन टू थ्री फोर फाइव। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, घुमाकर धागा आगे लेकर आएंगे और सेवन फंदे जाली डालते हुए बनाएंगे। टू जाली डालेंगे, थ्री जाली डालेंगे, फोर जाली डालेंगे, फाइव जाली डालेंगे, सिक्स जाली डालेंगे, सेवन। धागा पीछे घुमाकर जाली डालेंगे, फाइव फंदे सीधे, वन टू थ्री फोर फाइव। जाली डालते हुए धागा आगे लेकर आएंगे, सेवन फंदे बनाएंगे, जाली डालेंगे, टू जाली डालेंगे, थ्री जाली डालेंगे, फोर जाली डालेंगे, फाइव जाली डालेंगे, सिक्स जाली डालेंगे, सेवन घुमाकर जाली डालकर पीछे लेकर जाएंगे, लास्ट के फोर फंदे सीधे बना लेंगे। ये देखिए रो फाइव कंप्लीट हो गई है, रो सिक्स है रॉन्ग साइड, ये हमारी लास्ट रो है। ध्यान से देखिए कैसे करेंगे, ए स्टिच ऐसे ही उतार लेंगे। ये हमारे तीन फंदे हैं उल्टे, इनको उल्टा बना लेंगे, वन टू थ्री। ये जाली वाला फंदा है, इसे भी उल्टा ही बना लेंगे। तो टोटल हमारे फोर फंदे साइड में उल्टे आएंगे। तो जो हमने सेंटर में सेवन फंदे जाली डालकर बनाए थे उनको हम, हम अनरैप करेंगे। देखिए कैसे करेंगे, एक फंदा उतारेंगे ऐसे रेड नीडल पर, ये हमने जाली डाली थी इसे ड्रॉप करेंगे, फिर दो ड्रॉप करेंगे, तीन ड्रॉप करेंगे, चार ड्रॉप करेंगे, पाँच ड्रॉप करेंगे, सिक्स ड्रॉप करेंगे और सेवन। ये वाला फंदा हमने ड्रॉप नहीं करना है, यहाँ पर हम जाली डालेंगे। ये वाला इन फंदों के साथ साइड में एक एक फंदा हमने इंक्रीज़ किया है, वो हम बुनेंगे तो इसको हमने ड्रॉप नहीं करना है। ये सेवन फंदे हमारे हो गए हैं, इनको एक साथ लेफ्ट नीडल पर ले लेंगे और ये देखिए उल्टा बनाते हुए सेवन फंदों का एक फंदा बनाएंगे। देखिए सेवन फंदे हैं, एक फंदा बनाएंगे। ये देखिए ऐसे। फिर सेंटर के सेवन फंदे हैं, ये जाली वाला फंदा उल्टा बना लेंगे। One two three four five six seven. फिर से सेवन फंदे वैसे ही बनाएंगे। One two three four five six seven. इसे ड्रॉप नहीं करना है। ये सभी फंदे ले लेंगे लेफ्ट नीडल पर, सात फंदों का एक फंदा बनाएंगे। फिर से सेवन फंदे उल्टे, one two three four five six seven. फिर देखिए one two three four five six seven, इसे ड्रॉप नहीं करेंगे। और सभी फंदे लेफ्ट नीडल पर, सात फंदों का एक फंदा। फिर सेवन फंदे उल्टे, one two three four five six seven. One two three four five six seven. Left needle पर सेवन फंदे शिफ्ट कर लेंगे, सात फंदों का एक फंदा बना देंगे। One two three four five six seven. One two three four five six seven. Left needle पर ये देखिए one two three four five six seven, seven फंदों का एक फंदा बनाएंगे। लास्ट के फंदे सभी उल्टे बना लेंगे। ये हमारे फोर फंदे हैं, एस स्टिच भी उल्टा ही। ये देखिए six row wrong side complete हो गई है और हमारा डिज़ाइन भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रॉ से स्टार्ट करेंगे और ऐसे ही बार बार इसकी one two six row repeat करते जाएंगे और ये डिज़ाइन बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you friend.